हेलो, स्वागत है। ये हमारा तीसरा वीडियो है। इस वीडियो में हम देखेंगे dot net core application develop करने के लिए environment क्या होना चाहिए, एसडीके और एडिटर कहाँ से आप इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। और इंस्टॉलेशन के बाद जो है कि हम कुछ वेरिफिकेशन वगैरह करेंगे कि मतलब कैसे कैसे आप वेरीफाई कर सकते हैं कि हमारा जो है कि एसडीके और एडिटर इंस्टॉल है कि नहीं। तो सबसे पहले देखते हैं कि हमको सेटअप क्या चाहिए, यानी हमको पहले तो भाई ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए, चाहे विंडोज़ हो या मैक हो या लिनक्स हो, ये सारे इनमें से कोई एक ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए। अभी हमारा जो है कि विंडोज़, आप देख रहे हैं कि हमारा विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम है। दूसरा है एडिटर चाहिए आपको, ऑब्वियसली आपको जो है कि कोड एडिट करना है तो उसके लिए एडिटर भी चाहिए, और डॉट नेट कोर का एसडीके चाहिए। एडिटर आप कौन-कौन सा यूज़ कर सकते हैं, सबसे ज़्यादा रिकमेंडेड है विजुअल स्टूडियो, वो आप यूज़ कर सकते हैं। उसको यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। ये लिंक एक्चुअली मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा और वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये हमारा जो है कि साइट है विजुअल स्टूडियो का, जहाँ से जो है कि हम विजुअल स्टूडियो डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें आप चाहे जिस प्लेटफॉर्म पे हैं, ठीक है, जैसे आप मान लीजिए कि अगर आप विंडोज़ पे हैं तो ये विंडोज़ के लिए विजुअल स्टूडियो आप डाउनलोड कर सकते हैं, मैक पे हैं तो मैक के लिए जो है कि आप ये विजुअल स्टूडियो डाउनलोड कर सकते हैं, और आप जो है कि विजुअल स्टूडियो कोड यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे देखोगे तो आपको कम्युनिटी और प्रोफेशनल एंटरप्राइज मिलेगा। कम्युनिटी जो है कि वो फ्री होता है। इस ट्यूटोरियल को फॉलो करने के लिए आपको कम्युनिटी से कुछ ज़्यादा नहीं चाहिए, ठीक है। तो आप जो है कि कम्युनिटी इंस्टॉल कर लें। वैसे अगर आप जो है कि चाहें तो इन दोनों में से कोई एक इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आप मैक, मैक पे हैं तो भाई ये मैक के लिए जो है कि आप डाउनलोड कर लीजिए। अदरवाइज अगर आप विजुअल स्टूडियो यूज़ करना चाहते हैं तो आप जो है कि ये विजुअल स्टूडियो यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। तो क्योंकि मैंने ऑलरेडी ये इंस्टॉल कर रखा है तो ऑब्वियसली मैं यहाँ पे जो है कि इंस्टॉल करने नहीं जाऊँगा, बट हाँ यहाँ से आप वही डायरेक्टली इसका नॉर्मल जो है कि डिफ़ॉल्ट सेटिंग जो है कि आप उसको चूज़ करते जाइए, अपने हिसाब से इसको डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। और मैंने जो है कि मतलब मेरे पास ऑलरेडी विजुअल स्टूडियो है तो ये हमारा विजुअल स्टूडियो है। जब आप डाउनलोड कर लेंगे तो आपको जो है कि एकदम ब्लैंक देगा, क्योंकि मेरे पास तो ये सारे जो है कि तो विजुअल स्टूडियो अगर आप डाउनलोड कर लेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे तो आपको जो है कि ये विंडो दिखेगा, ठीक है। दूसरा एडिटर है हमारा विजुअल स्टूडियो कोड। तो ये विजुअल स्टूडियो कोड चाहे मैंने वो पिछले हमारा लिंक है उससे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर यहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। विजुअल स्टूडियो जो है कि यहाँ पे विंडोज़ के लिए आप डाउनलोड कर सकते हैं, अदरवाइज मैक, विंडोज़, लिनक्स वगैरह के लिए चाहें तो यहाँ से आप वो डाउनलोड कर सकते हैं। आप चाहे जहाँ से मतलब डाउनलोड करें, कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा आप जो है कि सबलाइम यूज़ कर सकते हैं, ब्रैकेट यूज़ कर सकते हैं, एटम यूज़ कर सकते हैं, इवन आप नोटपैड भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ऑब्वियसली हमारा डॉट नेट कोर जो है कि सी एल आई के थ्रू जो है कि आप इसको डेवलप कर सकते हैं, तो आप भाई एडिटर तो कोई भी यूज़ कर सकते हैं, इसमें जो है कि कोई बाउंडेशन नहीं कि आप यही एडिटर, एडिटर लिखें। ये मैंने मतलब एक जनरल एडिटर जो है कि मैंने लिख दिया है, यहाँ पे नोट कर दिया है। ज़रूरी नहीं है कि आप यही एडिटर जो है कि यूज़ करें। Dot net core S D K जो है कि हम इस लिंक से डाउनलोड करेंगे, ये लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी करंटली जो है कि डॉट नेट 5.0 चल रहा है। अगर आप डॉट नेट 5.0 का एप्लीकेशन बनाना चाहते हैं तो इसको डाउनलोड कर लीजिए, लेकिन ये ट्यूटोरियल हमारा .NET Core 3.1 पे बेस्ड है तो हम यही डाउनलोड करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 64 बिट के लिए आप जो है कि एस डी के डाउनलोड कर सकते हैं, रन टाइम डाउनलोड कर सकते हैं। तो हमको जो है कि एस डी के डाउनलोड करना है क्योंकि हमको डेवलप करना है, राइट। अगर आप फ्रेमवर्क चाहें तो फ्रेमवर्क भी यहाँ पे आप जो है कि डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब ये डाउनलोड करने के बाद डाउनलोड करने के बाद जो है कि आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं कि हमारा जो है कि एस डी के डाउनलोड हुआ है कि नहीं। इसको जो है कि हम पावर सेल पावर सेल पे जो है कि यहाँ पे हम डायरेक्टली जो है कि dot net minus minus version ये चेक कर सकते हैं, क्योंकि मैंने ऑलरेडी जो है कि 5.0 इंस्टॉल किया हुआ है तो मुझे 5.0 दिख रहा है। आपने जो भी मतलब एस डी के का वर्जन इंस्टॉल किया होगा आपको वो दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर दिख रहा है मतलब आपका जो है कि एस डी के सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। तो इस तरह से आप जो है कि वेरीफाई कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में जो है कि हम एक्चुअल एप्लीकेशन बनाएंगे और जो है कि थोड़ा हम MVC को समझेंगे और उस पर जो है कि एक्चुअल एप्लीकेशन बना करके देखेंगे कि भाई कैसे जो है कि एप्लीकेशन क्रिएट करते हैं, कैसे जो है कि वो रन करता है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।